तो hello guys and welcome back to the another video. और आज की इस वीडियो में आपको बना के दिखाने वाला हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट जो कि सिंपली बेस्ड होगा हमारे सेंसर पर।
LDR.
तो इस वीडियो में मैंने उसकी सारी डिटेल्स दी हैं और सब कुछ बना के दिखाया है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। So without further do let's get into it. तो यार आपने street light तो देखी होंगी जो कि नाइट में ऑटोमेटिकली ऑन हो जाती हैं और डे टाइम में जो है वो ऑफ रहती हैं। उसी की वर्किंग को समझाने के लिए मैंने यहाँ पर एक छोटा सा सर्किट डिजाइन किया है जो कि मैंने काफ़ी सारे कॉम्पोनेंट्स को इकट्ठा करके और उन्हें आपस में सोल्डर कर लिया है। उसे पावर देने के लिए मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ एक 9 वोल्ट की बैटरी। तो यहाँ पर हमारा सारा कनेक्शंस कंप्लीट हो चुका है और जैसे ही मैं सारी लाइट्स को ऑफ कर देता हूँ ये अपनी एलईडी को ऑन करा देता है। इसका मतलब हमारा सर्किट है जो सक्सेसफुली क्रिएटेड हो चुका है। ये अभी दिखने में आपको थोड़ा अजीब सा लग रहा होगा और आप इसे बनाना चाहेंगे तो आपको इसके कनेक्शंस भी समझ नहीं आएंगे। तो उसके लिए मैंने कुछ पीसीबीज प्रिंट कराए हैं JLCPCB से। तो friends this video is sponsored by JLCPCB जो कि वर्ल्ड की फास्टेस्ट पीसीबी मैन्युफैक्चर कंपनी है। यहाँ पे आप अपने हाई क्वालिटी के पीसीबी बहुत ही कम रेट में ऑर्डर कर सकते हैं और साथ ही साथ उसकी डायमेंशंस और कलर वगैरह चुनना एकदम फ्री है। और ऑर्डर करना भी बेहद आसान है। सबसे पहले जाइए और अपनी गर्बर फाइल को अपलोड कर दीजिए, उसके बाद थोड़ी सी डायमेंशन सेट करके अपना जो पीसीबी है उसको ऑर्डर कर लीजिए। तो यहाँ पे मुझे मेरा पीसीबी 15 टू 16 डेज के अंदर रिसीव हो गया था और आप देख सकते हैं इसकी क्वालिटी कितनी हाई है। तो ये पैनलाइज है। पैनलाइज का मतलब आप एक ही पीसीबी में आप अलग अलग प्रोजेक्ट को जो है ज्वाइंट करके मंगा सकते हैं और कुछ इस तरीके से तोड़कर उन्हें अलग करना होता है। तो ये हमारा पीसीबी जिस पर हम प्रोजेक्ट बनाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि क्या क्या कंपोनेंट्स इसमें यूज कर रहे हैं हम। एक BC547 ट्रांजिस्टर, एक LDR, एक 10 किलो ओम का रेजिस्टेंस, एक 10 किलो ओम का प्रीसेट, एक 2 पिन टर्मिनल ब्लॉक और एक 5 वोल्ट की रिले। तो चलिए सबसे पहले सभी कंपोनेंट्स को अपने पीसीबी पर लगाते हैं और अच्छी तरह से सोल्डर कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा पीसीबी जो है वो सोल्डर हो चुका है और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तरह से ये सोल्डर हुआ है। तो इसके पीछे के जो एक्सेस वायर है वो मैं एक प्लायर की मदद से कट करके निकाल देता हूँ। तो यहाँ पे हमारा सारा पीसीबी कंप्लीट हो चुका है, सब कुछ ऑल सेट है टेस्टिंग के लिए। तो अब मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ एक 9 वोल्ट का बैटरी का क्लिप जो कि हमारे इनपुट की जगह यहाँ पर यूज़ होगा। तो उसके पॉजिटिव और निगेटिव कनेक्शंस को ध्यान में रखते हुए उसे 2 पिन टर्मिनल ब्लॉक के साथ कनेक्ट कर देते हैं।
हैं। तो यहाँ पे ये हमारा टर्मिनल कनेक्ट हो चुका है। अब बारी है इसके आउटपुट की। तो यहाँ पर मैं एक बल्ब का सेट यूज़ कर रहा हूँ जो कि आप यहाँ पर सिंपली देख सकते हैं। तो इसका जो प्लग है वो मैं एसी में लगा दूंगा और इसका ये जो वायर है वो मैंने कट कर लिया है, जिसे जॉइंट करने पर हमारा एलईडी भी जल जा रहा है। तो ये हम अपने टू पिन टर्मिनल ब्लॉक में लगा देंगे। तो उसके लिए सबसे पहले मुझे एसी से इसे हटाना होगा और उसके बाद इन दोनों वायर्स को मैं अपने ये वाले टर्मिनल में कनेक्ट कर देता हूँ। तो बल्ब के कनेक्ट हो जाने के बाद इस सर्किट को पावर देने के लिए मैं एक 9 वोल्ट की बैटरी का यूज़ कर रहा हूँ और उसे कनेक्ट कर देता हूँ। यहाँ पर हमारा सारा सेटअप कंप्लीट हो चुका है। अब मैं अपने बल्ब को जो है वो अपने एसी के साथ कनेक्ट कर देता हूँ और इस पोटेंशियोमीटर को या प्रीसेट को घुमाकर इसे डार्क सेंसर के लिए सेट कर लेता हूँ। तो अब आप देखेंगे कि जैसे ही मैं अपनी सारी स्टूडियो की एलईडी को बंद करूंगा, हमारा जो बल्ब है वो ऑन हो जाएगा। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि हमारा LDR डार्क को सेंस करेगा और रिले को ट्रिगर कर देगा, जिससे हमारा जो बल्ब है वो ऑन हो जाएगा। चलिए इसकी और थोड़ी सी टेस्टिंग मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यार यहाँ पे हमारा सर्किट काफ़ी अच्छी तरह से वर्क कर रहा है और दिखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है और ये सभी पॉसिबल हुआ है JLCPCB की वजह से, क्योंकि वहीं से मैंने इस प्रोजेक्ट के पीसीबी जो थे वो ऑर्डर किए थे। और यार मैंने आपको बताया है कि ऑर्डर करना बेहद ही आसान है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और लिंक पे क्लिक करते ही आप उनकी वेबसाइट पे पहुंच जाओगे, जहां से आप हाई क्वालिटी के पीसीबी ऑर्डर कर सकते हो। सिंपली अपनी गर्वर फाइल को अपलोड कीजिए और ऑर्डर प्लेस कर दीजिए। तो भूलना मत JLCPCB। और फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। उसी के साथ साथ अगर कोई क्वेरी वगैरह हो तो वो भी वहां पर कमेंट कर देना। और हाँ, इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि फ्यूचर में ऐसी अमेजिंग वीडियो चैनल पर आपको मिलने वाली है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।